spermatogenesis ये प्रोसेस है जिसमें मेल गैमेट या spermatozoa जर्मिनल एपिथेलियम सेल से बनते हैं। जैसे ही पर्सन सेक्सुअली मैच्योर हो जाता है, उसका हाइपोथैलेमस सिक्रीट करता है गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन GnRH, और ये इंक्रीज करता है secretion of follicle stimulating hormone जो इंड्यूस करता है spermatogenesis. ये प्रोसेस टेस्टिस में होता है। टेस्टिस में सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होते हैं। ये लाइंड है by single layer of cuboidal epithelial cell जिसे जर्मिनल एपिथेलियम भी कहते हैं। जर्मिनल एपिथेलियम के सेल्स अंडरगो spermatogenesis जिससे sperm बनते हैं। ये प्रोसेस तीन फेजेस में होता है, मल्टीप्लिकेशन फेज, ग्रोथ फेज और मैच्योरेशन फेज। मल्टीप्लिकेशन फेज में प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स ये डिप्लॉयड है, इनमें रिपीटेड माइटोटिक डिवीजन होगा जिससे बहुत सारे स्पर्मेटोगोनिया बनेंगे। स्पर्मेटोगोनिया भी डिप्लॉयड है, इनमें 46 क्रोमोसोम्स होते हैं। तो यह है मल्टीप्लिकेशन फेज। ग्रोथ फेज, कुछ स्पर्मेटोगोनिया स्टॉप्स डिवाइडिंग और साइज में ग्रो हो जाते हैं, इससे बनता है primary spermatocyte due to accumulation of food. ये भी डिप्लॉयड है। थर्ड मैच्योरेशन फेज, यहाँ पे मियोटिक या रिडक्शनल डिवीजन होता है। स्पर्मेटोसाइट में पहले होगा मियोटिक डिवीजन 1, इससे दो हैप्लॉइड सेल्स बनते हैं और इनको सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट कहते हैं। ये हैप्लॉइड है, इनमें 23 क्रोमोसोम्स होते हैं। फिर सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट में मियोसिस 2 होगा जिससे 4 हैप्लॉइड spermatid बनते हैं। spermatid ये नॉन मोटाइल और नॉन फंक्शनल है। ये फंक्शनल spermatozoa में ट्रांसफॉर्म्ड होते हैं और इस प्रोसेस को spermiogenesis कहते हैं। तो नॉन फंक्शनल spermatid से फंक्शनल मोटाइल spermatozoa बनता है और ये प्रोसेस है spermiogenesis का। इस प्रोसेस में spermatid ये सर्टोली सेल्स को अटैच होते हैं बाय साइटोप्लाज्मिक ब्रिज। sperm का हेड सर्टोली सेल्स को अटैच होता है और इनका जो टेल है ये ल्यूमेन में हैंगिंग होता है।
spermiogenesis में spermatid का लेंथ इंक्रीज होता है, सेंट्रियोल्स रीअरेंज होते हैं एज प्राइमरी और distal centriole, mitochondria spirally coiled हो जाता है और गोल्गी कॉम्प्लेक्स में एक्रोसोम फॉर्म हो जाता है। तो ये था spermatogenesis और इसमें तीन फेजेस है। पहला मल्टीप्लिकेशन फेज, दूसरा ग्रोथ फेज और तीसरा मैच्योरेशन फेज। ये प्रोसेस टेस्टिस में होता है।